गाइज क्या आप जानते हूँ दुनिया की ऐसी कौन सी पदार्थ है जो एक गराम की कीमत करीब 31,25,000 करोर रुपिये हैं ऐसी क्या खास बात है एक पेर में जिसमें सिर्फ केवल पैसे ही पैसे नजर आते हैं क्या आप जानते हैं गैस सेलेंडर लिके जोने पे हमें स्मेल क्यों आती है सारा जवाब जानने के लिए और ऐसे अमेजिंग फैक्ट्स वीडियो देखने के लिए इंड तक जरूर देखें दोस्तो क्या आप जानते हैं दुनिया का सबसे महगा नमक आइस लेंडिंग सॉल्ट है इस नमक को सिर्फ 90 ग्राम की कीमत आपको 803 रुपी अदा करने परेंगे ये नमक वेस्ट फॉल्ड आइस लेंड में साल्ट वर्क फैक्टरी में हाथ से तयार किया जाता है दोस्तो कर आप से पूछा जाए दुनिया का सबसे महगा पदारत क्या है तो आप जरूर एक वार सोचेंगे सोना हीरा मोती ये महगा पदारत है पर दुनिया की सबसे महगी पदारत एंटी मीटर है जिसे प्रति पदारत भी कहा जाता है इस प्रालत की एक ग्राम की कीमत करीब 31,25,000 करोरो रूपिय हैं एंटी मीटर की ताखत एक परमानू बंद जितनी होती है जो की पूरी सहर को खत्म कर सकती है फैक्ट नमर एट जापान में सारवजनिक सोचाले में स्मार्ट गलास लगे होते हैं अनलोक होने पर पारदर्सी होते हैं जो की कुछ ऐसे दिखते हैं लेकिन दरवाजा बंद करने पर पारदर्सी काच के सोचाले और पारदर्सी में बदल जाते हैं और इस प्रकार दिखते हैं Fact number 7, महलाओं की उम्र पुरूस की तुलना में ज़्यादा होती है और इसका मुख्य कारण है महलाओं का इम्यून सिस्टम ज़्यादा बेहतर होता है अगर ग्राफ को देखे तो 100 की उम्र को पार करने वाली लोगों में 5 में से 4 महलाएं होती है Fact number 6, क्या आपने कभी उल्लू को चूहा खाते देखा है अगर नहीं तो मैं बता दू एक साल में उल्लू 1000 से भी ज़्यादा चूहे खा जाते है Fact number 5, गूगल अपने हेड़कॉाटर के बगिचे की घास कटाने के लिए मरसीनों का इस्तिमाल नहीं करती बलकि वो कालिफोर्निया ग्रेजिंग नाम की कमपनी से 200 बकरियां किराये पर लाती है और ये बकरियां घास चरती है इसमें उनका भी पेट भर जाता है और घास भी साप हो जाती है बरसात के समय जहां अन्य पक्षी अपने अपने घरों की और भागते हैं वहीं बाच एक मात्र ऐसा पक्षी है जो बारिस होने पर बादनों की और चला जाता है यूके में स्कॉटिस हाइलेंड के पीक डिस्ट्रिक्ट फॉरेस्ट में एक ऐसा अनुखा पेर इस्थीत है जिसमें केवल पैसे लधे हैं सतरसो सालों से ब्रेटिस सिक्कों से जरे हुए हैं जिसके तने में ऐसा कोई भी जगह नहीं है जहां ब्रेटिस सिक्का ना लगा हो यहां लोग यातायात के लिए केवल नौकाएं का इस्तेमाल करते हैं गैस सलेंडर तो सभी के घरों में होगा लेकिन क्या आप जानते हो प्राकृतिक गैस बिना गंद की होती है सच तो यह है इसमेल तो जान बूझ कर एड की जाती है ताकि लिकेज होने पर पता चल सके आई होग दोस्तो आज की वीडियो नौलेजवल लगी हो और आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा मिलते हैं एक नए वीडियो और एक नए जोस के साथ तब तक के लिए जहें